कैबिन नॉइस थोड़ी गाड़ी की बढ़ रही है, इसके अंदर इंजन लाइट भी जली हुई है। हेलो भाइयों, welcome to my channel Anuj Yadav. इस गाड़ी का इंफोटेनमेंट देख के आपको शायद पता चल गया होगा कौन सी गाड़ी है ये। आज बात करने वाले हैं सेंट्रो स्पोर्ट्स वेरिएंट सीएनजी की। इसके अंदर हुंडई के अंदर दो ऑप्शन आते हैं आपके पास हैचबैक के अंदर, एक नियोस और एक सेंट्रो। सेंट्रो और नियोस में कुछ ज़्यादा फीचर्स का फ़र्क नहीं है, बस इंजन का फ़र्क है मेनली। इंजन इसके अंदर 1.1 लीटर का पेट्रोल इंजन आता है और नियोस के अंदर 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन आता है। थोड़ा सा पिकअप में फ़र्क आएगा, बाकी ऐसा कुछ चेंज नहीं है। लेकिन ये वेरिएंट आप देख रहे हैं, इसके अंदर इंफोटेनमेंट आता है, सारी चीज़ें आती हैं, वो अब वाले वेरिएंट में नहीं आती। 2021 के बाद हुंडई ने कुछ फीचर्स, मतलब कुछ क्या, बहुत ज़्यादा फीचर्स हटा दिए हैं सेंट्रो के अंदर से। अब ये वैल्यू फॉर मनी मेरे हिसाब से नहीं रही है। इससे अच्छा आप सेंट्रो के बजाय आप नियोस के मैग्मा वेरिएंट या फिर स्पोर्ट्स वेरिएंट की तरफ आप जा सकते हैं, वो ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी रहेगा। इसके अंदर ये जो वेरिएंट था, अब इसके अंदर ये फ़र्क आ गया है, एक बेस्ट फीचर इसके अंदर ऐड कर दिया गया है। ये सीएनजी है, लेकिन इसके अंदर आपको सीएनजी की फ्यूलिंग की वो नहीं दिखेगी कि सीएनजी कितनी है इसके अंदर, वो आपको यहाँ पे दिखती है। ये है कंपनी फिटेड, लेकिन ये लगती आफ्टर मार्केट जैसी है। तो ये अब जो मॉडल आता है अब 2022 में 21 के बाद, उसके अंदर आपको यहीं दिखती है, जैसे नियोस के अंदर दिखती है वो। तो ये फ़र्क आया है। बाकी जो प्राइस फीचर्स कट हुए हैं वो मैं आपको बता देता हूँ अब क्या क्या आपको नहीं मिलता। ये इंफोटेनमेंट सिस्टम आपको ऐसा नहीं मिलता, उसके अंदर आपको एक आफ्टर मार्केट मान लो, उसके अंदर एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले वगैरह नहीं दिखेगा आपको। नॉर्मल मिलेगा इंफोटेनमेंट, लेकिन उसके अंदर आपको कोई फीचर्स ऐसे नहीं मिलेंगे। सिर्फ मिरर लिंक आपको उसके अंदर मिल जाएगा, बाकी कुछ नहीं मिलेगा। वो आफ्टर मार्केट जैसा ही लगता है, हुंडई वैसे फिट करके देती है वो, लेकिन आफ्टर मार्केट लगता है स्पोर्ट्स वेरिएंट में, मैग्ना में वो भी नहीं आता। अब बात करते हैं बाकी कॉस्मेटिक चेंजेस की। तो ये डोर ये ब्लैक में मिलेंगे, ये इसमें गोल्डन अपहोल्स्ट्री के साथ है। पीछे से बात करें तो पीछे से इसके अंदर डिफोगर हटा दिए गए हैं। यहाँ पे सीएनजी की बैजिंग आती है, भाई ने हटवा रखी है। डिफोगर हटा दिए हैं उसके अंदर से, बाकी पीछे से कोई ऐसा चेंज नहीं है। और साइड से बात करें तो बाकी सब सेम है, बस टायर का फ़र्क है। पहले इसके अंदर 14 इंचज़ के अलॉय, अलॉय नहीं, ये इसके ऊपर व्हील कैप होती थी, अब ये भी हटा दिए गए हैं और 13 इंचज़ के इसके अंदर टायर साइज़ मिलता है आपको। फ्रंट के फोग लैंप हटा दिए हैं दोनों, अब फोग लैंप भी आपको नहीं मिलेंगे। और बाकी बात करें तो इसके अंदर आपको सेंटर लॉकिंग भी हटा दी गई है। पहले इसके अंदर एक की आपको सेंटर लॉकिंग के साथ मिलती थी, दूसरी की नॉर्मल मिलती थी। अब आपको दोनों की नॉर्मल मिलेगी, ऐसी की आपको नहीं मिलेगी जिसके अंदर दो स्विच मिलते हैं, लॉक अनलॉक। इधर अब आपको स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल मिलते हैं, लेकिन वॉइस रिकॉग्नाइजेशन का फीचर आपको नहीं मिलता, पहले आपको मिलता था, अब इसके अंदर ये भी नहीं मिलता।
और अगर बात करें तो यहाँ पे आपको विंडो कंट्रोल वगैरह आज वाले वेरिएंट में आपको मिल जाते हैं, लेकिन जो मेन मेन फीचर्स है वो हुंडई ने हटा ली। और अगर बात करें इसके आज के प्राइस की, तो आज ये साढ़े सात लाख के ऑन रोड पड़ती है आपको अगर आप स्पोर्ट्स वेरिएंट लेते हैं। स्टेयरिंग थोड़ा सा मेरे को नियोस के मुकाबले इसका हार्ड लगा। कैबिन नॉइस थोड़ी गाड़ी की बढ़ रही है, इसके अंदर इंजन लाइट भी जली हुई है, मैंने देखा अभी, तो ये सब इसके अंदर दिक्कत आ रही है। इंजन लाइट की इसके ओनर से पूछेंगे कि इंजन लाइट क्यों जल जाती है। सभी कहते हैं कि हुंडई गाड़ी के अंदर सीएनजी जिसके अंदर लगी होती है उसके अंदर इंजन लाइट जल जाती है, आफ्टर मार्केट फिटिंग है इनकी, इसलिए इंजन लाइट जब की जब आ जाती है बार बार हटवाने के बाद भी। मेरी गाड़ी के अंदर तो अभी आई नहीं है, नहीं उसके अंदर पाँच हज़ार प्लस किलोमीटर चला चुका हूँ, कोई भी इंजन लाइट अभी तक जली नहीं है। इसकी इंजन लाइट की बात करेंगे, स्टेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है, टोल बॉय डिज़ाइन है सेंट्रो का, लेकिन स्टेबिलिटी काफ़ी अच्छी है इसकी भी। तो अब मैं इसके ओनर से आपको मिलवाता हूँ, शीशपाल भाई,
क्या हाल है भाई साहब?
गुड़गांव वजीराबाद से। तो भाई कौन सा मॉडल है ये?
ये भाई 2018 मॉडल है मैन्युफैक्चरिंग और रजिस्ट्रेशन 2019 का है इसका।
मतलब दिसंबर की गाड़ी है।
हाँ 2018 दिसंबर की गाड़ी है।
तो एक इसके अंदर इंजन लाइट जली हुई है, उसका क्या सीन है?
इसका भाई एक तो ये सर्विस के लिए बोल रही है, बाकी इसका एक ना फ़िल्टर आता है सीएनजी का, वो चेंज कराना पड़ता है।
अच्छा,
वो मैं आपको एक सेकंड दिखाता हूँ।
एक बार ही आई है इंजन लाइट या बार बार आती है ये?
नहीं, ये बार बार आती है जब उसका सर्विस के लिए बोलते हैं।
तो मतलब हुंडई में दिक्कत है ये, जो लोग कहते हैं कि सीएनजी गाड़ी के अंदर इंजन लाइट जल जाती है हुंडई के अंदर।
हाँ हाँ हाँ, एक यहाँ पे ये है इसका फ़िल्टर, एक तो ये चेंज कराना पड़ता है, इसके लिए आपको दिल्ली जाना पड़ता है, एक जगह है वो मेरे को नाम ध्यान नहीं आ रहा उसका, बाकी वहाँ जाके कराना पड़ता है इसको चेंज।
तो हम्म।
बाकी वो कंपनी में
मतलब ये फिर कंपनी के अंदर आती है, वारंटी के अंदर आती है, या फिर वो charges
ये free of cost, free of cost है अभी तक तो फ्री ऑफ कॉस्ट हुई है जितनी बार भी हुई है।
कितनी बार आप चेंज करवा चुके हैं?
इसको मैं दो बार करा चुका हूँ चेंज।
दो बार चेंज हो चुकी है, मतलब ये उसके बाद आपकी इंजन लाइट वो वहाँ से कुछ नहीं करते, वो फ्यूज़ वगैरह के अंदर से वो कहते हैं ना कि हम अपग्रेड आ रहा है कुछ इसका सॉफ्टवेयर का,
वहाँ से वो उनका कोई लैपटॉप वगैरह में जा चेक कर लेते हैं, अपडेट वगैरह कोई होती तो अपडेट भी कर देते हैं, बाकी उसी से करते हैं लैपटॉप से, और ये फिल्टर चेंज करते हैं।
लैपटॉप पीसी से जोड़ से, मतलब ये अब इसके अंदर करंटली क्या दिक्कत आ रही है? आपके पास ये गाड़ी है और दूसरी गाड़ी आप सियाज बता रहे थे, दोनों ही सीएनजी में, वो आफ्टर मार्केट है, ये कंपनी फिटेड है।
हाँ हाँ, बस दोनों में ये फ़र्क है, एक तो हल्का सा हल्का सा फ़र्क है, बाकी सियाज में थोड़ा सा मतलब जैसे आफ्टर मार्केट है तो थोड़ा सा उठाते टाइम थोड़ा सा ज़्यादा रेस देनी पड़ती है, बाकी इसमें वो दिक्कत नहीं आती, जैसे सीधा क्लच छोड़ दिया और ये उठ जाती है, उसमें वो थोड़ी सी हाँ बिल्कुल।
पिकअप का तो फर्क आएगा ही। हम्म। मतलब कंपनी फिटेड वर्थ है, मतलब आप अगर आगे कोई गाड़ी ले तो कंपनी फिटेड में जाए, बाहर से आफ्टर मार्केट में वो बात नहीं आती। इसके अंदर जो जो इंडिकेशन दिखाती है फ्यूल सीएनजी की, वो आफ्टर मार्केट जैसी लगी हुई आती थी उस टाइम।
हाँ।
अब वो साइड में लग रही है जो मैंने दिखाया है वीडियो में, वो इतनी सी लगी आती है, अब वो हटा दी गई है। मतलब अब जैसे नियोस के अंदर आती है वो वो अब उसके अंदर ही आती है।
उसका मेरे को आइडिया नहीं है। हाँ हाँ हाँ।
तो ये थोड़ी आफ्टर मार्केट सी लगती है।
हम्म।
तो आपको ये लगता है कि ये गाड़ी जब आई थी, जब हुंडई ने धोखा दिया आपको कि भाई आफ्टर मार्केट लगा दी और उसके बाद बेच दी कंपनी फिटेड के नाम से, लोग यही समझते हैं, सबका यही मानना है कि गाड़ी हुंडई की जो गाड़ी आती है, मारुति की कोई कंपैरिजन नहीं है, हुंडई की सीएनजी सबसे ख़राब है।
नहीं मेरे को तो ऐसा
कमेंट भी सभी यही आते हैं कि भाई हुंडई की गाड़ियों पे बिलीव मत करो, मारुति इज़ बेस्ट. लेकिन फीचर्स वाइज आप बताओ कि वर्थ है हुंडई में जाने से?
नहीं मेरे हिसाब से तो बढ़िया है।
आपके पास दोनों गाड़ी है, मारुति की भी है और हुंडई की भी है, तो कौन सी में जाना आपसे?
भाई मैं जाना पसंद कर रहा हूँ हुंडई में।
क्यों? क्योंकि इसके अंदर सर्विस आपको कैसी लगती है?
एक तो बिल्ड क्वालिटी भाई सबसे ज़्यादा।
अगर आप जाते हैं ये ये ऐसी प्रॉब्लम लेके तो अटेंड सही से करते हैं?
हाँ सही से कर लेते हैं। बाकी ये है लाइन लगी रहती है इसमें करीबन मान के चलो एक दो घंटे तो आपके लगेंगे कम से कम।
टाइम कितना लिया इसकी, आप ये कह रहे हैं? नहीं, ये प्रॉब्लम आपकी आई, इसके अंदर आपको कितना टाइम लगा?
हाँ उसी का बता रहा हूँ मैं उसमें एक दो घंटे का काम था।
मतलब गाड़ी रखवाई नहीं आपकी, हाथों हाथ कर hand to hand दिल्ली में जाना पड़ता है जहाँ इनकी सीएनजी की फिटमेंट होती है।
नहीं hand to hand हाँ। दिल्ली में जाना पड़ता हाँ वो
ये है, अब मैं इसकी आपको साउंड दिखाता हूँ। साउंड में इस, ये सर्विस मांग रही है, इस वजह से इसके अंदर दिक्कत आती है। भाई एक बार स्टार्ट करके बताना वो क्या दिक्कत थी
ना वो दिक्कत नहीं शुरू से ही ऐसी आवाज़ है वो तो।
स्टार्टिंग से ही।
आवाज़ ही इसकी ऐसी है।
मतलब आप स्टार्ट करना एक बार दिखाते हैं। ये देखिए, ये देखिए भाई, मेरे को ये दिक्कत ही लगती है। ये ऐसा लगता है जैसे एग्जॉस्ट लगवा रखा हो आफ्टर मार्केट, ऐसी लैम्बोर्गिनी बना रखी है कति।
नहीं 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 स्टार्ट स्टार्टिंग से ही ऐसी आवाज़ है इसकी। इसमें दिक्कत नहीं है।
आपने कोई दूसरी चलाई है सेंट्रो, उसके अंदर भी ऐसी आवाज़ आती है?
हाँ मैंने देखी है एक हमारे पास में ही है उसकी भी सेम आवाज़ है।
मतलब ये ऐसे ही करती है, ज़्यादा एक्सेलेरेट करते हैं तो ये ऐसे ही करने लग जाती है।
हाँ। ऐसी करने लग जाता
भाई वाह गजब, मतलब एग्जॉस्ट ही ऐसा है, इसके अंदर आवाज़ आती है। बाकी इंजन की नॉइस मैं आपको सुना देता हूँ, ज़्यादा कुछ ऐसी नॉइस नहीं है, सीएनजी इंजन है और हुंडई का तो वैसे ही रिफाइन होता है, तो ऐसा सच कोई आवाज़ आवाज़ नहीं है इसके अंदर। भाई सेटिस्फाई हो गाड़ी से?
बिल्कुल भाई।
लेकिन आज के टाइम में जो फीचर्स चेंज हो गए उसके बाद ये वर्थ है लेनी।
उसके बाद नहीं है जब ये आई थी तब थी।
अच्छा, आप अब अब आप क्या कहेंगे कि नियोस की तरफ चले जाएं अगर इतना बजट है तो?
बाकी अब इतनी नहीं है क्योंकि इन्होंने एक तो हाँ बिल्कुल।
स्पोर्ट्स वेरिएंट भी इसका वर्थ नहीं बचा, इतने फीचर्स कट ऑफ कर दिए।
बिल्कुल नहीं बचा क्योंकि सारी चीज़ हटा दी उन्होंने व्हील कैप तक हटा दी।
तो जब आपने लिए जब कितने की थी?
जब ये कुछ पड़ी थी हमें आइडिया नहीं है गेस कर रहा हूँ मैं करीबन छः साढ़े छः के आसपास ही होगी हाँ ना सात टच नहीं गया।
मतलब सात टच नहीं किया इसने। अब तो ये सात पार है, साढ़े सात की रेंज में होगी, सीएनजी गाड़ी है तो।
वो है सी ई वी इंजीनियरिंग ये आपको गूगल पे मिल जाएगा मैप्स पे।
अच्छा,
सी ई वी इंजीनियरिंग इस पे जाके यहाँ पे फ्री ऑफ़ कॉस्ट चेंज हो जाता है फिर।
ये आपको हुंडई नहीं बताया था कि हाँ वहाँ पे जाओ आप ये करवा।
हाँ हुंडई वालों ने बताया था।
तो आज के टाइम में आप कह रहे हैं कि नियोस की तरफ जाओ, इसके ऊपर मत जाओ आप।
बिल्कुल। हम्म।
इंजन भी आपको बड़ा मिलता है इसके अंदर 1.1 लीटर का, उस पे उसके अंदर 1.2 लीटर का है।
बिल्कुल।
तो चलो भाई ठीक है, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, thank you so much.